Everyone, welcome back to your own channel the financial literacy. मैं हूं आपके दोस्त शादी। सो हम आज का ANALYSIS करेंगे और आज किस तरीके से हमने ईओडी में मोमेंटम कैप्चर किया है, इंस्टा लाइव पे चीज़ें समझी, लाइव मार्केट में अपडेट्स जो गए थे, सेटअप ने किस तरीके से परफॉर्मेंस दी, वो सारी चीज़ एनालाइज करेंगे। And there is one update जो अभी मैंने यहाँ पर भी अभी डाला है और अगर आप जाके देखोगे जो हमारे पब्लिक चैनल है उस पर लास्ट टू डेज से मैं स्टॉक ANALYSIS की कुछ पीडीएफ्स जो है वो भेज रही हूँ। इसमें मेरे बहुत एफर्ट्स लगते हैं क्योंकि मुझे बहुत डिफरेंट साइड से सारे स्टॉक्स जो है वो चूज़ करने पड़ते हैं और उसके बाद आपके लिए जस्ट फ्रीली अवेलेबल है हमारे Telegram Channel पर, जिसके लिए आपको कुछ पे नहीं करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके ज्वाइन कर लो। इसमें मैंने जितने स्टॉक्स दिए थे आज आप जाके उनको रन देखो, तीन से चार परसेंट सारे स्टॉक्स में मोमेंटम था और ये सेम चीज़ मैंने यहाँ पे डाली भी है। इवन जो हमारा पेड ग्रुप है, ठीक है, वहाँ पे मैंने और चूज़ करके स्टॉक्स दिए थे जो आपको रिकमेंड किए थे, उसमें से ही कुछ बेस्ट स्टॉक्स मैंने दिए थे एंड आप उसका आज रिजल्ट देखो। S R F six percent आई है, बी पी सी एल साढ़े तीन परसेंट, आई ओ सी चार परसेंट, आई सी आई सी आई साढ़े तीन परसेंट। ये वो रिटर्न्स है जो आज मार्केट ने दिए हैं, ठीक है, जो कल रिकमेंडेड स्टॉक्स थे। तो बेटर है आज का भी जो पीडीएफ है वो आ जाएगा आपके पास। I was just preparing the PDF only, so इसका भी पीडीएफ आपको मिल जाएगा। आप टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन करके वो चीज़ें आपको रात तक मिल जाएंगी। उसके बाद आप अपना ANALYSIS भी कर सकते हो। Now let's start with the indexes. अब यहाँ पर क्या होता है, स्टार्टिंग में Nifty में जो लाइव सेशन लिया था उसमें हमने यहाँ पर हमारा एक ट्रेंड ट्रेडिंग सेटअप बन रहा है एंड इवन वो सेम सेटअप जो है हम काफ़ी टाइम से ईओडी में सीख रहे थे, तो अपडेट भी हुआ था। अब मैं आपको डायरेक्टली जाके जो उसका ट्रेड प्लान था वो मैं बता ही देती हूँ। ट्रेंड ट्रेडिंग सेटअप में हमारा क्या था, यहाँ पर हमारी एंट्री बनी थी ऑलमोस्ट हमारा प्रीवियस डे हाई और डे हाई के ऊपर जो कैंडल है उसकी क्लोजिंग होनी चाहिए एंड विद इनसाइड कैंडल उस डायरेक्शन में हमें ट्रेड लेना था। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एसएल हम मदर कैंडल के लो के नीचे रखते हैं और वन इस टू वन हम टारगेट करते हैं। तो हमारा जो वन, अगर आप देखोगे S L one twenty six points का था और टारगेट हमारा ऑलमोस्ट वन थर्टी सिक्स पॉइंट्स तक स्पॉट गया था। ये हमारा वन परसेंट मूव आ गया था banknifty में। एंड सेम चीज़ अगर आप उसी टाइम पर जो हम एटीएम ट्रेड करते हैं, आईटीएम ट्रेड करते हैं, उसके अगर आप प्रीमियम्स का चार्ट भी ANALYSIS यहाँ पे किया है तो देखोगे तो यहाँ पर 96 पॉइंट्स यानी 19% का रिटर्न था। सो ये प्रीमियम्स पे इस तरीके से चार्ट ने बिहेव किया। अब यहाँ पर जाके समझोगे, इंस्टा लाइव पे भी आप जुड़ सकते हो मॉर्निंग में। अपने प्रीवियस डे हाई का ब्रेकआउट जो है वो दे रहा है और उसके बाद जो क्लोजिंग है सेटअप ने किया, यानी कोई भी एक कैंडल जो है और जो हाई पे भी बननी चाहिए वो अपने डे हाई पर उसकी क्लोजिंग होनी चाहिए। So this was the candle, fifth candle जो डे हाई पे क्लोजिंग दे रही थी and this is the inside candle. हमें क्या करना है, इसको मार्क करना है हमारे डे लो के जो हमारी मदर कैंडल है इसके नीचे एंड इसके ब्रेकआउट पे हमें एंट्री लेनी है। अगर आप साथ साथ यहाँ पे नोटिस करोगे तो आपको पता चलेगा कि इसके ऊपर हमारी एंट्री थी एंड यहाँ से हमारा टारगेट अचीव हुआ। आफ्टर गिविंग द टारगेट उसके बाद ही मार्केट ने यहाँ से रिवर्सल दिया है। सो, यहाँ पर इस तरीके से हमारा मॉर्निंग ट्रेड बना था। नाउ एक और ट्रेड है जो हम 11 बजे के बाद करते हैं, रिवर्सल ट्रेडिंग हम करते हैं एंड मेनली हम Nifty में करते हैं विद बॉलिंजर बैंड, बट आज हमें बॉलिंजर बैंड की नीड नहीं हुई। और अगर आप देखोगे तो मैं हमेशा बोलती हूँ कि रिवर्सल्स आप एक अच्छी लोकेशन से ट्राई करो, ठीक है, और आफ्टर एक अच्छे रन के बाद देखो। सो, अगर आप ये भी यहाँ पर जाके भी देखते हो, सो क्या हुआ था कि Nifty में काफ़ी अच्छा रन एक गैप अप के साथ आया, उसके बाद यहाँ पर एक रेंज बनी, एक अपसाइड का मोमेंटम आया और बहुत ही शानदार पैटर्न यहाँ पर बना जो कि banknifty में भी बना था। जैसे ही इसका ब्रेकआउट आया विद इन साइड कैंडल, यहाँ पर हमारी एंट्री थी एंड डायरेक्ट एक डाउन साइड का मूव हमें यहाँ पर देखने को मिला। एंड इवन जब भी कभी भी अगर गैप अप के बाद इस तरीके का रिवर्सल हमें मिलता है तो हम मेनली जो प्रीवियस डे हाई होता है लो होता है तब तक का हम टारगेट इसमें लेते। तो प्रीवियस डे हाई हमारा टारगेट था एंड ऑलमोस्ट उसी रेंज के अराउंड प्राइस जो है वो कंप्लीट रन कर, जो टर्न है रिवर्स कर गया था। एक और इंपॉर्टेंट चीज़, अगर प्राइस इस तरीके से फर्स्ट हाफ में मोमेंटम दे देता है तो मैंने आपको बताया था कि हम फिबोनाची यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो these are the fib level, और अगर आप 50% का लेवल देखोगे तो एग्जैक्ट प्राइस उसी के ही अ, अगर आप देखोगे ऊपर नीचे यहाँ पर पूरी तरीके से घूम रहा था एंड इवन वही प्राइस ने रेंज मेंटेन की जो मॉर्निंग में रेंज प्राइस ने बनाई थी। अब ये सेम प्राइस एक्शन आपको कुछ पिछले दिनों में भी दिख जाएगा, जो कि मैंने banknifty में भी हमने anal- analysis किया था जब हम लास्ट टाइम फिबोनाची के बारे में डिस्कशन कर रहे थे। अगर आप यहाँ पर जाके देखते हो तो जैसे ये कुछ टाइप के दिन है जिसमें एक वन साइडेड मोमेंटम आता है और प्राइस एक्शन पूरा जो है 50% लेवल के आसपास ही जो है वो घूमता रहता है, ठीक है। सो इस तरीके से मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा फिब के बेसिस पर। अब कल के लिए ये हमारा इंपॉर्टेंट था, ठीक है। अब यहाँ पर भी अगर आप देखते हैं आज banknifty में भी, सो इस तरीके से हमारा रेंज बना था, उसका ब्रेकआउट आया था विद इन साइड कैंडल, काफी अच्छा मोमेंटम हमें डाउन साइड में भी देखने को मिला। सो, अब यहाँ पर जाके एक चीज नोटिस करो, banknifty में क्या हुआ ना, banknifty में ये रेंज बनी है, ठीक है, और इस ये रेंज जो है पूरा सेकंड हाफ तक ये पूरी फुल टाइम हमें यहाँ पे रेंज बाउंड मार्केट दिखी है। लास्ट टाइम ऐसा कब हुआ है कि प्राइस में इस तरीके की रेंज बनी है, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे फुल डे एक रेंज बाउंड सिनेरियो था, सेकंड हाफ में नहीं था, लेकिन हाँ मार्केट में मॉर्निंग से एक सिनेरियो जो था वो बना हुआ था। इसके अलावा भी देखोगे आप काफ़ी ऐसे दिन रहे हैं banknifty में जिसमें इस तरीके से रेंज बनी है। जैसे यहाँ पर भी सेकेंड हाफ में क्या हुआ, सेकेंड हाफ में पूरा रेंज बाउंड मार्केट रहा एंड इवन फर्स्ट हाफ में अप साइड से लेकर डाउन साइड एक काफ़ी अच्छा मोमेंटम था। नेक्स्ट डे क्या होता है, नेक्स्ट डे मार्केट जो है उसी रेंज में ओपन होता है और हमें काफ़ी डाउन साइड का अच्छा मोमेंटम देता है with our trend trading setup.
ठीक है, सो सेम थिंग आपको कल यहाँ पर भी देखने को मिल सकती है। यहाँ पर हमारे लिए सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस के लेवल्स यहाँ मेंटेन्ड है with previous day high and low. So हमने मार्क कर लिया प्रीवियस डे हाई, आज का हाई कर लिया, आज का लो कर लिया, जो कि कल के लिए previous day high and low बन जाएगा। हमारी रेंज भी हमें मिल गई है। जब तक प्राइस इस रेंज में रहेगा प्राइस रेंज बाउंड रहेगा। जैसे ही इसका ब्रेकआउट हमें मिलता है तो हमें डाउन साइड का ट्रेड मिल सकता है और इसका अपसाइड अगर ब्रेकआउट आता है तो हमें अपसाइड के लिए ट्रेड मिल सकता है। अगर प्राइस रेंज में रहता है तो बी अ रेंज ट्रेडर, जो कि हमारा कल की वीडियो में मैंने डिस्कशन करा है कि रेंज किस तरीके से ट्रेड कर सकते हो। Same strategy will be here कि आप यहाँ पर जाकर एम पैटर्न बनेगा तो आप डाउन साइड का ट्रेड लोगे, डब्लू पैटर्न बनेगा तो अप साइड का ट्रेड लोगे। जैसे ही ब्रेकआउट अप साइड में इन लेवल्स के या डाउन साइड में आता है, हमें उसी डायरेक्शन में एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है। Now the same thing अगर आप जाके यहाँ पर Nifty में देखते हो, सो Nifty में भी हमारा सेम ANALYSIS रहेगा, क्योंकि यहाँ पर भी अगर आप देखोगे इस तरीके से रेंज बनी हुई है। सो जब तक प्राइस रेंज में हमें क्या लेना है यहाँ पे as an option buyer, range is not good for us, ठीक है। सो आपको यहाँ पर अच्छा सपोर्ट मिल चुका है क्योंकि अच्छी बाइंग यहाँ से आई थी, आपको अच्छा रेसिस्टेंस मिल चुका है। रेसिस्टेंस पे हमें सेल करना है विद पैटर्न्स और कैंडल स्टिक्स, और सपोर्ट पर हमें बाय करना है विद पैटर्न्स एंड कैंडल स्टिक्स। जैसे ही ये एरियाज निकलते हैं हमारा डायरेक्शन मूव उसी डायरेक्शन में बनेगा with inside candle. One more thing is कि क्योंकि हम finnifty भी कल ट्रेड कर सकते हैं, अगर आप finnifty का चार्ट भी यहाँ पर देखते हो, जिस टाइम पे भी बहुत ही चॉपी रेंज बन जाती है, एक वन साइडेड रेंज बन जाती है, प्राइस जो है जनरली मोमेंटम देता है। जैसे अगर आप यहाँ पर भी देखोगे तो इस दिन भी काफ़ी चॉपी रेंज थी, प्राइस सेम रेंज में ओपन होता है एंड अप साइड से जैसे मैंने अभी आपको बताया था एग्जैक्ट रेसिस्टेंस देखो और वहाँ से पैटर्न बना के एक अच्छा मूव देता है। So same thing we can see here as well, क्योंकि ये हमारे लिए रेंज बनी हुई है। अगर प्राइस इसी रेंज में एक अच्छा पैटर्न बना के फोल्ड देता है तो we will buy for the down side, and अगर आप यहाँ का अप साइड में ब्रेकआउट आ जाता कि यहाँ पे हम अचीव करें, ओके, ठीक है। सो ये हमारे लिए पूरा कंप्लीट ANALYSIS रहेगा। You can wait for the stock analysis chart, वो आपको मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ डाउट हो you can directly ask me. Telegram group जाके ज्वाइन करोगे, यहाँ पर पिन मैसेज है, यहाँ पर मेरी आईडी है, यहाँ से आप टेलीग्राम पे डायरेक्टली मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हो। हम मॉर्निंग में इंस्टा लाइव लेते हैं, लाइव मार्केट का अपडेट पूरा दिन चलता है। उसके बाद एंड ऑफ the day आपको यूट्यूब पे ANALYSIS मिलता है और स्टॉक रिसर्चेज मिलते हैं। और ईओडी का तो पूछो मत, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं हम ईओडी में, ठीक है। सो इसके सारी एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएंगी पब्लिक चैनल पर, you can join EOD, उसका पूरा डिस्क्रिप्शन भी पब्लिक चैनल पर है। Now again there is one request, please help me to grow this community, please share this video with all of your loved ones so that हम, अ, सारे मिलकर ग्रो कर सके, सब मिलकर सीख सके, ठीक है। So with this thank you so much, be professional trader and happyfinancialliteracy.